नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं गुड लक स्पेशल और मैं हूं आपके साथ Shailendra Pandey. आजकल वाहन लग्जरी से ज्यादा आपकी जरूरत हो गई है और आज हम ये बात करेंगे कि आप जब वाहन खरीदें, वाहन चलाएं तो किन बातों का ध्यान रखें। कब ऐसा होता है कि हम बढ़िया गाड़ी खरीद पाते हैं, गाड़ी का सुख ले पाते हैं, और कब ऐसा होता है कि तमाम प्रयासों के बावजूद हमें वाहन का सुख नहीं मिल पाता। लग्न के अनुसार जानेंगे कि आप अपने वाहन के लिए किन बातों का ध्यान बनाए रखें। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये जान लेते हैं कि वाहन का जो सुख होता है ज्योतिष में इसको कैसे समझा जाता है। देखिए, वाहन के सुख को भी कुंडली में बड़ा महत्वपूर्ण स्थान दिया गया है। कैसे समझेंगे इसको? कुंडली का जो चतुर्थ भाव है, चौथा खाना है, ये किसी भी तरह के सुख से संबंध रखता है। किसी भी चीज का सुख हो, कैसी भी हार्मनी हो, उसके लिए कुंडली का चतुर्थ भाव जिम्मेदार है। ये चतुर्थ भाव वाहन का और भवन का सुख भी देता है। आपके पास वाहन होगा या नहीं, भवन होगा या नहीं, उसका अच्छी तरह उपयोग कर पाएंगे या नहीं, ये चतुर्थ भाव से जान सकते हैं। वाहन से संबंध रखने वाला प्रमुख ग्रह होता है शुक्र। शुक्र की वजह से जीवन में वाहन मिलता है, वाहन का सुख मिलता है। शुक्र की अच्छी स्थिति अच्छा वाहन भी देती है और वाहन का सुख भी देती है। चूंकि वाहन सामान्यतः लोहे का बना हुआ होता है, इसीलिए कुछ मामलों में शनि का संबंध भी वाहन से माना जाता है।
ज्यादातर मामले में शुक्र और चतुर्थ भाव ये महत्वपूर्ण होते हैं वाहन का सुख देने के मामले में, और शनि भी महत्वपूर्ण होता है वाहन खरीदने में और वाहन का सुख देने में। वाहन का सुख पाने के लिए और उसको ठीक रखने के लिए कुछ बातों पर विचार करना जरूरी है। आप गाड़ी खरीदने जा रहे हैं, आप गाड़ी का प्रयोग करते हैं, कुछ बातों पर जरूर विचार करें ताकि आपकी गाड़ी, आपका वाहन जीवन में आपको पर्याप्त सुख, पर्याप्त आनंद दे सके। तो जब आप गाड़ी खरीदने जा रहे हैं या वाहन का सुख जीवन में पाना चाहते हैं तो कुछ बातों पर आप जरूर ध्यान देंगे। सबसे पहली बात है वाहन का रंग। वाहन का रंग कितना महत्वपूर्ण है। देखिए, गाड़ी का जो रंग है आपके, वो वाहन की समस्त ऊर्जा को अकेले प्रभावित कर देता है। आपकी गाड़ी का रंग आपकी वाहन की सारी ऊर्जा को प्रभावित करता है। सफेद रंग की गाड़ी है, पूरे वाहन में चंद्रमा और शुक्र का प्रभाव बना रहेगा। काले रंग की गाड़ी है, पूरे वाहन में शनि का प्रभाव बना रहेगा। अगर वाहन का रंग आपके लिए अनुकूल है तो वाहन में आप अच्छा महसूस करेंगे। क्योंकि मान लिया आप सफेद रंग की गाड़ी में बैठे तो चारों तरफ ऊपर से नीचे, आगे से पीछे, हर तरफ सफेद रंग का इंपैक्ट आपके ऊपर बन जाएगा। और अगर ये रंग आपको सूट कर रहा है, आपके लिए अनुकूल है, तो वाहन में बैठ करके आप अच्छा महसूस करेंगे, आपको आनंद मिलेगा। अगर वाहन का रंग आपके लिए अनुकूल नहीं है तो वाहन में बैठ करके आपको चिंता और घबराहट होगी।
आप वाहन में आनंद से नहीं बैठेंगे, वाहन में बेवजह की चिंता, बेवजह की घबराहट आपको परेशान करेगी, या आपके मन में एक डर रहेगा कि मेरे वाहन की दुर्घटना ना हो जाए। इसीलिए अपने अनुकूल ग्रहों के अनुसार वाहन के रंग का चुनाव करना चाहिए। जो ग्रह आपके लिए अनुकूल हो, जो ग्रह आपके लिए फायदेमंद हो, उसके रंग का चुनाव करना आपके लिए बेहतर होगा। सामान्यतः सफेद रंग का जो वाहन है वो सबके लिए अनुकूल होता है, क्योंकि सफेद रंग में सारे के सारे रंग, सातों के सातों रंग पाए जाते हैं, इसलिए सफेद रंग का वाहन आमतौर पर सबके लिए बढ़िया होता है। लेकिन काले रंग का वाहन अधिकतर लोगों के लिए अनुकूल नहीं होता। काले रंग का वाहन 90% लोगों को सूट नहीं करता, बावजूद इसके दिखावे में, फैशन में लोग काले रंग का वाहन लेते हैं और बाद में काले रंग के वाहन से उनको समस्याएं परेशान करती हैं। तो वाहन में एक चीज इंपॉर्टेंट हो गई, कलर। आगे हम रंगों के बारे में और जानकारी देंगे, लेकिन रंग वाहन का बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरे नंबर पे वाहन का नंबर। वाहन का नंबर कितना महत्वपूर्ण है? देखिए, वाहन का नंबर भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वाहन को सुरक्षित रखने में और सही काम करने में सहायता करता है। आपका वाहन सुरक्षित रहे, वाहन की दुर्घटना ना हो, वाहन सही तरीके से चले, इसके लिए वाहन का नंबर इंपॉर्टेंट होता है। वाहन के अंतिम 4 अंक का योग, वाहन के जो लास्ट के 4 अंक हैं, इनका योग ही वाहन का मुख्य नंबर होता है।
जैसे वाहन का अंतिम 4 नंबर है 4845, तो इसको जब आप जोड़ेंगे तो 8 4 12, 4 16, 5 21, फिर 21 को जोड़ेंगे 2 1 3, तो वाहन का मुख्य नंबर होगा 3। तो अंतिम के जो 4 डिजिट हैं, अंतिम के जो 4 अंक हैं, उनका टोटल आपके वाहन का मुख्य नंबर होता है। ये मुख्य नंबर वाहन के स्वामी के अंक से मेल खाना चाहिए। ऐसा तो कोई नंबर ही नहीं है कि परिवार में 5 लोग हैं तो पांचों के साथ मेल खा जाए, लेकिन एक नंबर जो आप चुनाव करेंगे, जिसके नाम से गाड़ी है उसके नाम से नंबर मैच होना चाहिए। ये मुख्य नंबर वाहन के स्वामी के अंक के साथ मेल खाना चाहिए। सामान्यतः मैं सलाह देता हूं कि जो अंतिम 4 डिजिट का टोटल आता है, जो मुख्य अंक आता है, ये मुख्य अंक 8 नहीं होना चाहिए। वाहन का मुख्य अंक 8 रखना बहुत मुश्किलों में डाल सकता है, वाहन की दुर्घटना हो सकती है या गाड़ी बार बार खराब रह सकती है। वाहन के मामले में जो 6 का अंक है, जिसका टोटल 6 आता है, 6 का अंक अगर वाहन का मुख्य अंक हो तो 90% लोगों को सूट करता है, काफी अच्छा माना जाता है। 4 का अंक भी अगर वाहन का मुख्य अंक हो तो स्वामी के साथ उसका मेल देख लेना चाहिए। यानी वाहन के मुख्य अंक अगर 4 हो या 8 आ जाए तो बड़ी सावधानी रखिए। और वाहन के जो स्वामी हैं, अगर उनके साथ मैच नहीं कर रहा है तो अंकों को बदलने का प्रयास करिए, क्योंकि 4 और 8 अंक के वाहन हर आदमी को सूट नहीं करते हैं। और 90% मामलों में 6 अंक वाले जो वाहन होते हैं वो ज्यादातर लोगों को सूट करते हैं।
तो वाहन में दो सबसे महत्वपूर्ण बातें हो गईं, एक वाहन का रंग और एक वाहन का अंक। अब ये जानते हैं कि वाहन रखने पर किन सावधानियों का पालन करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। वाहन की रोज सफाई होनी चाहिए। जितना संभव हो वाहन को यथाशक्ति जितना संभव हो साफ सुथरा रखना चाहिए। वाहन को साफ सुथरा रखना अच्छा होगा। वाहन में सामने के डैशबोर्ड पर किसी देवी देवता का चित्र या देवी देवता का प्रतीक या उनकी मूर्ति लगानी चाहिए। अगर बहुत मजबूरी ना हो तो वाहन में सामान्यतः खाना खाने से बचना चाहिए। और अगर आप वाहन में खाना खाते ही हैं, मजबूरी है, कोई जगह नहीं है, तो खाना खाने के बाद वाहन की अच्छी तरह से सफाई करिए। वाहन में जूठा अनाज न गिरा हो तो ज्यादा बेहतर होगा। बहुत सारे लोग अपनी गाड़ी में खाना भी खाते हैं, शराब भी पीते हैं, नशा भी करते हैं। तो वाहन में नशा करने से बचिएगा। जो लोग वाहन में अल्कोहल का सेवन करते हैं, ऐसा देखा गया है कि उनकी गाड़ी जल्दी चेंज नहीं होती, बराबर खराब रहती है, गाड़ी से संतोष नहीं होता और गाड़ी के साथ दुर्घटनाएं होती हैं, गाड़ी या गाड़ी का सामान चोरी होता है। तो वाहन में कृपा करके अल्कोहल का सेवन मत करिए, वो करना किसी भी हिसाब से बेहतर नहीं होगा। और जब आप वाहन चलाने जा रहे हैं तो पहले भगवान का या अपने गुरु का स्मरण जरूर करिएगा। अपने गुरु को याद करें या भगवान को याद करें, आपके लिए अच्छा होगा।
और रामचरितमानस की एक चौपाई है, वो भी आप 3 बार कह सकते हैं। चलत विमान कोलाहल होई, जय रघुवीर कहे सब कोई। चलत विमान कोलाहल होई, जय रघुवीर कहे सब कोई। 3 बार इसको कह करके आप अपनी गाड़ी चलाना शुरू कर सकते हैं। एक लाल कपड़ा ले लें, उसमें 3 या 5 छुहारे बांध लें और इसको बांध करके वाहन के डैशबोर्ड में रखें और इसको 6-6 महीने पर या साल साल भर पर बदलते रहें। ऐसा करने से आपके वाहन की दुर्घटना नहीं होगी, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आपने किसी गलत नंबर की गाड़ी ले ली, किसी गलत रंग की गाड़ी ले ली, तब बार बार दुर्घटनाएं होती हैं। उससे बचने के लिए आप अपने वाहन में लाल कपड़े में छुहारा बांध करके रखिए, आप दुर्घटनाओं से सुरक्षित बने रहेंगे। अब हम आपको बताते हैं कि अलग अलग लग्न के लोगों को जीवन में Vahan Sukh कैसा मिलता है और किस तरह से अपना वाहन आपको रखना चाहिए कि आपको जीवन में Vahan Sukh मिल सके। और ये जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं आपके लग्न के अनुसार। सबसे पहले बात करेंगे मेष लग्न की। मेष लग्न वालों के पास वाहन भी होता है और वाहन का सुख भी रहता है। चतुर्थ भाव का स्वामी चंद्रमा और चतुर्थ से चतुर्थ भाव का स्वामी शुक्र, इनके पास वाहन जरूर होगा और वाहन का सुख भी रहेगा। अगर आपका लग्न मेष लग्न है तो ब्लू शेड्स के वाहन, नीले शेड्स के वाहन, नीले रंग के, फिरोजी कलर के, स्काई ब्लू कलर के वाहन आपके लिए अच्छे होंगे। और वाहन में सामने के डैशबोर्ड पर हनुमान जी का चित्र या हनुमान जी की एक मूर्ति लगाइएगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको वाहन का सुख मिलता रहेगा। वाहन की तरफ से सामान्यतः आपको दिक्कतें नहीं आएंगी।
वृषभ लग्न की बात करें, वृषभ लग्न वालों के पास वाहन जरूर होता है। चतुर्थ भाव का स्वामी सूर्य है। अक्सर पिता के सपोर्ट से या पिता के द्वारा दिया गया वाहन इनके पास रहता है, ऐसा देखा गया है। और अगर ये खुद से पैसे से वाहन कमाते हैं तो बहुत वक्त लगता है, लेकिन तब भी वाहन इनके पास आ जाता है। इनके साथ मुश्किल ये है कि अक्सर इनका वाहन गड़बड़ हो जाता है। अक्सर गाड़ी खराब होगी, कभी पंचर हो गई, कभी लीकेज हो गया, कभी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम है, यानी वाहन की गड़बड़ी अक्सर इनको परेशान करती है, जिसको लेकर के ये काफी दुखी रहते हैं। अगर आपका लग्न वृषभ लग्न है तो सफेद शेड के वाहन, व्हाइट कलर के जितने भी वाहन हैं या व्हाइट का जितना भी शेड है, white, pearl white, off white, bright white, ये तमाम व्हाइट के, सफेद के जो शेड्स हैं वो इनके लिए अच्छे रहते हैं। सफेद रंग या सफेद रंग से मिलते जुलते वाहन अगर आप खरीदें तो आपके लिए अच्छा होगा। और वाहन में शिव जी की स्थापना जरूर करेंगे। अपने सामने के डैशबोर्ड पर शिव जी की एक छोटी सी मूर्ति या शिव जी का एक छोटा सा चित्र जरूर लगाएंगे। ऐसा करने से वाहन की गड़बड़ियां आपको परेशान नहीं करेंगी। मिथुन लग्न, वाहन इनको थोड़ी उम्र के बाद मिलता है, थोड़ी देर से मिलता है। हालांकि कभी कभी विवाह के समय इनको वाहन मिल जाता है, ये संभावना इनके लिए जरूर बनती है। एक बार वाहन अगर ये खरीद लेते हैं तो जब तक दूसरी गाड़ी ना खरीद लें तब तक पहला वाहन मत हटाइएगा।
आपने एक बार गाड़ी खरीद ली या आपको मिल गई तो आप तब दूसरा वाहन खरीदिएगा या तब इसको हटाइएगा जब आप दूसरा खरीदने को तैयार हो जाएं। दूसरा बुक हो गया, आने वाला है, तब आप पहली गाड़ी हटाइएगा। अगर आपने पहले ही पहली गाड़ी बेच दी और दूसरी गाड़ी के लिए इंतजार करेंगे तो उसमें बहुत वक्त लगेगा, दूसरी गाड़ी खरीदने में बड़ी समस्या हो सकती है आपको। और वैसे भी मिथुन लग्न वालों को जल्दी कोई गाड़ी पसंद नहीं आती है, ये एक प्रॉब्लम है इनके साथ। इसीलिए पहला वाहन रखिए, खूब प्रयोग करिए, तब हटाइएगा। मिथुन लग्न वाले अगर क्रीम रंग की गाड़ी खरीदें या सिल्वर कलर की गाड़ी खरीदें तो बहुत अच्छा होगा। क्रीम शेड की गाड़ी, सिल्वर कलर की गाड़ी, हरे शेड की गाड़ी, green shade, cream shade, silver shade, इसकी गाड़ी खरीदना इनके लिए बढ़िया होगा। और जहां तक संभव हो अपनी गाड़ी में अपने डैशबोर्ड पर भगवान गणेश का चित्र या भगवान गणेश की छोटी सी मूर्ति, इसकी स्थापना जरूर करेंगे। और अगर आप ऐसा करते हैं तो वाहन का सुख आपको मिलता रहेगा, आपका कल्याण और मंगल होता रहेगा। अब बात करते हैं कर्क लग्न की। चतुर्थ भाव का स्वामी स्वयं शुक्र है, तो इनके पास गाड़ी हो या ना हो, बढ़िया गाड़ियों में घूमेंगे, बढ़िया गाड़ियों में सफर करेंगे और जरूरत के समय इनको गाड़ी उपलब्ध हो जाएगी। कर्क लग्न की अगर बात करें तो ये हमेशा ही बेहतरीन वाहनों का सुख प्राप्त करते हैं। हमेशा इनके पास बेहतरीन वाहन जरूर होते हैं और अगर अपनी गाड़ी नहीं है तो भी दूसरे की बेहतरीन गाड़ी से ये सुख उठा लेते हैं, इनको आनंद मिल जाता है। कर्क लगन वालों को गाड़ी या गाड़ी के सुख की कमी कभी नहीं होती है।
इनके लिए सफेद शेड की गाड़ी, व्हाइट शेड की गाड़ी और लाल शेड, रेड शेड की गाड़ी इनके लिए हमेशा बढ़िया होगी। सफेद और लाल शेड्स के जो वाहन हैं वो इनके लिए हमेशा बेहतर होंगे। जहां तक हो सके गाड़ी में अपने डैशबोर्ड पर अपने सामने हनुमान जी का चित्र या हनुमान जी की एक मूर्ति लगाइए। जब भी गाड़ी चलाने जा रहे हैं, गाड़ी चलाने की शुरुआत करने जा रहे हैं, हनुमान जी को प्रणाम करके तब गाड़ी चलाइएगा, बहुत बढ़िया रहेगा। और अगर आपने सफेद गाड़ी खरीदी है, कर्क लग्न है आपका, तो आपको चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। सिंह लग्न। सिंह लग्न में वाहन का सुख बहुत अच्छा आम तौर पर नहीं होता है। अपनी गाड़ी जब तक नहीं है इनके पास, तब तक ये दूसरों की गाड़ी से बहुत आनंद लेते हैं, बढ़िया बढ़िया गाड़ियों में घूमते हैं। लेकिन अगर अपनी गाड़ी आ गई तो वो इतना ज्यादा परेशान कर देती है कि ये बिल्कुल थक जाते हैं। अगर सिंह लग्न वाले अपनी गाड़ी खरीदें तो ये हमेशा वाहन को लेकर के परेशान रहते हैं। गाड़ी अक्सर खराब होती है और अक्सर इनको परेशान करती है। दूसरे की गाड़ी ले आए, दूसरे की गाड़ी से घूमे तो उसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन अपनी गाड़ी से घूमने लगेंगे तो उसमें झंझट पैदा हो जाएगा। इनके लिए ग्रे कलर के वाहन और स्लेटी शेड के वाहन अच्छे होते हैं। ग्रे कलर, स्लेटी कलर, लाइट शेड के कलर इनको सूट करते हैं। जहां तक हो सके एक पीले कागज पर लाल इंक से, लाल पेन से गायत्री मंत्र लिखिए और इसको लिख करके अपने डैशबोर्ड पर चिपका लीजिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको लाभ होगा, क्योंकि जब आप गाड़ी चलाने जाएंगे तो सामने उसको देखेंगे, सामने उसको देखेंगे तो एक बार पढ़ लेंगे। तो आप इसको पढ़ के गाड़ी चलाएंगे, गाड़ी बढ़िया चलेगी और गाड़ी में गायत्री मंत्र की तरंगे मौजूद रहेंगी तो बार बार के खराब होने से आप बच जाएंगे।
कन्या लग्न। कन्या लग्न के जो लोग होते हैं, आमतौर पर इनके परिवार में वाहन शुरू से होता है, तो इनको वाहन का सुख जीवन में शुरू से मिल जाता है। जब से ये चाहते हैं, जैसे ही कॉलेज में पहुंचे, ग्रेजुएशन किया, वैसे ही इनके पिता या परिवार की तरफ से इनको गाड़ी मिल जाती है। जिस जमाने में मोपेड होती थी, उस जमाने में मोपेड, मोटरसाइकिल, बाइक मिलती थी, अब कार मिलती है। कन्या लग्न वालों के पास हमेशा ही गाड़ी होती है, देश काल पात्र के हिसाब से। और कन्या वाले अगर थोड़ा ध्यान रखें तो बहुत अच्छे ड्राइवर भी होते हैं। कन्या लग्न वाले बढ़िया गाड़ी चलाते हैं और गाड़ी तो इनको चलाना, मल्टीपल गाड़ियां चलाना आता है और बहुत सारी गाड़ियां आमतौर पर इनके घर में होती हैं। इनके लिए सफेद और नीले शेड्स के वाहन उपयुक्त होते हैं। व्हाइट और ब्लू शेड, सफेद रंग की गाड़ी या नीले शेड की गाड़ी इनके लिए हमेशा बढ़िया होती है। वाहन में सामने के डैशबोर्ड पर भगवान कृष्ण की एक छोटी सी मूर्ति या भगवान कृष्ण का एक छोटा सा चित्र स्थापित करें, आपका वाहन आपके लिए बढ़िया काम करेगा और आपको वाहन का सुख मिल पाएगा। अब जानते हैं तुला लग्न के बारे में। देखिए, तुला लग्न वाले भी वाहन के मामले में भाग्यवान होते हैं और गाड़ी इनके पास हो या ना हो, लेकिन तुला लग्न के लोग बचपन से ड्राइविंग सीख जाते हैं। इन्हें सिखाने की जरूरत नहीं पड़ती। गाड़ियों का पैशन होता है, बचपन से गाड़ी चलाना सीख जाते हैं, धीरे धीरे इनको गाड़ी आ जाती है और वाहन के मामले में भाग्यवान होते हैं। एक से ज्यादा गाड़ियां इनके पास रहती हैं। वाहन के मामले में तुला लग्न भाग्यवान है और अक्सर जिन लोगों की ट्रांसपोर्ट कंपनी है या जो लोग टूरिंग ट्रेवलिंग का काम करते हैं, उसमें बहुत सारे लोग आपको तुला लग्न या तुला राशि के दिखाई देंगे, क्योंकि वाहनों का और इनका कनेक्शन बहुत गहरा होता है।
इनके लिए काले और नीले शेड्स के वाहन अच्छे होते हैं। तुला लग्न वालों को ब्लैक शेड सूट करता है और साथ में नीले शेड्स के वाहन भी इनके लिए उत्तम होते हैं, अनुकूल होते हैं। वाहन के आगे उसके बोनट पर एक लाल रंग का छोटा सा स्वस्तिक लगाइएगा। जब आप गाड़ी खरीद के ले आते हैं पूजा करवाने के लिए, तो पंडित जी सिंदूर से गाड़ी के आगे बोनट पर एक स्वस्तिक बनाते हैं। जब वो स्वस्तिक पूरी तरह से मिट जाए, धुल जाए, तब वहां पर एक लाल रंग का स्वस्तिक या तो बना दीजिएगा या लाल रंग के स्वस्तिक का स्टीकर वहां लगा दीजिएगा। आप ऐसा करेंगे तो आपको वाहन से लाभ जरूर होगा और वाहन संबंधी समस्याओं से बचे रहेंगे। वृश्चिक लग्न, थोड़ी मुश्किल होती है गाड़ी खरीदने में भी और गाड़ी का सुख लेने में भी, क्योंकि अक्सर इनकी गाड़ी देर में आती है, काफी उम्र के बाद आती है, और जब आती है तो लोग मांगते बहुत हैं, अपनी गाड़ी दे दीजिए, ये काम है, वो काम है। अपने से ज्यादा अपनी गाड़ी दूसरों के काम में आती है वृश्चिक लग्न वालों की। लेकिन फिर भी गाड़ी तो रहती है इनके पास, इसीलिए कुल मिला जुलाकर वाहन का सुख इनको मिल जाता है। हालांकि मिलता थोड़े देर में है, लेकिन वाहन इनके पास रहता है। इनके लिए सफेद रंग के जो वाहन हैं, व्हाइट कलर के जो वाहन हैं, कोई भी व्हाइट हो, off white, bright white, pearl white, जैसा भी व्हाइट हो, सफेद रंग का वाहन आपके लिए उत्तम होगा। और वाहन में सामने डैशबोर्ड पर भगवान शिव का चित्र या भगवान शिव की एक छोटी सी मूर्ति लगाइएगा, आपका वाहन बढ़िया चलेगा, कभी भी आपको किसी परेशानी में नहीं डालेगा। धनु लग्न, वाहन का सुख मिल पाना इनके लिए इतना आसान नहीं होता।
आमतौर पर विवाह के बाद ही इनको वाहन का सुख मिल पाता है। विवाह हो जाने के बाद इनके पास वाहन आता है। सामान्यतः विवाह के पहले वाहन होता नहीं, और अगर होता है तो काम चलाऊ होता है। विवाह के बाद बढ़िया वाहन इनको प्राप्त हो जाता है। लाल रंग का वाहन और सिल्वर कलर का वाहन, लाल शेड का वाहन और सिल्वर शेड का वाहन इनके लिए हमेशा बढ़िया होता है। वैसे लाल गाड़ी आप खरीदें तो सबसे अच्छा है आपके लिए। और वाहन में डैशबोर्ड में जो जगह होती है उसमें हनुमान चालीसा रख दीजिए, वो पड़ा रहे। और जब भी गाड़ी में कभी खाली हैं, किसी का इंतजार कर रहे हैं, तो आप अपने गाड़ी में वो हनुमान चालीसा पढ़ लीजिए। आपके वाहन की तरंगें बेहतर होंगी और वाहन का सुख आपको प्राप्त होगा। मकर लग्न, देखिए मकर लग्न वालों के पास अपनी गाड़ी आने में टाइम लगता है। आमतौर पर जब नौकरी में सेट हो जाते हैं उम्र के 30-32 साल तक, तब इनके पास इनका खुद का वाहन आ पाता है। हालांकि ड्राइविंग ये काफी पहले से जानते हैं। मकर लग्न वालों को मैं कहूंगा कि इनको वाहन चलाने में हमेशा सावधानी रखनी चाहिए। वाहन चलाने में हमेशा अलर्ट रहें, क्योंकि आपके साथ दुर्घटनाएं बहुत होती हैं। और लाल रंग के और नीले रंग के शेड्स के वाहन से बचिएगा। लाल वाहन बिल्कुल नहीं, नीला वाहन बिल्कुल नहीं, सफेद या हरे रंग का वाहन आपके लिए अच्छा होगा। वाहन में भगवान कृष्ण का चित्र या उनकी छोटी सी मूर्ति अगर आप रखें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा। कुंभ लग्न, कुंभ लग्न वाले गाड़ी खुद की कमाई की, अपने कमाई की देर में खरीदते हैं, देर में पाते हैं। लेकिन चतुर्थ भाव का स्वामी शुक्र है, इसलिए बचपन से ही बढ़िया बढ़िया गाड़ियों में घूमेंगे, बढ़िया बढ़िया गाड़ियों में आनंद लेंगे। वाहन का सुख इनके पास रहता है, चाहे अपना वाहन हो चाहे अपना वाहन ना हो।
आमतौर पर जीवन में दूसरों के वाहन का, बढ़िया बढ़िया गाड़ियों का आनंद लेते हैं। अपनी गाड़ी नहीं है कोई बात नहीं, घूमेंगे बढ़िया गाड़ी में ही। अपनी गाड़ी नहीं है कोई बात नहीं, जरूरत पे बढ़िया गाड़ी मिल जाएगी। जीवन साथी का भाग्य जब इनके साथ जुड़ता है, इनका विवाह होता है या इनका जीवन साथी इनके साथ इनके व्यवसाय में आता है, तब इनके पास परमानेंट स्थायी वाहन आ जाता है। इन लोगों को नीले, सफेद और ग्रे, ब्लू, व्हाइट और ग्रे शेड के वाहन सूट करते हैं काफी। अपने वाहन में शिव जी का एक छोटा सा चित्र या छोटी सी मूर्ति रखिएगा, आपको लाभ होगा। वाहन का और भी सुख आपको जीवन में प्राप्त होगा। मीन लग्न। मीन लग्न वाले अक्सर क्या करते हैं कि पैसा बचाने के चक्कर में सेकेंड हैंड गाड़ी खरीद लेते हैं और उसके बारे में जांच पड़ताल करते नहीं, पता चलता है एक्सीडेंटल गाड़ी है, अब क्या हो, फंस जाते हैं। या सेकेंड हैंड गाड़ी खरीदते हैं, गाड़ी ज्यादातर खराब रहती है, अब खरीद चुके हैं, पैसा फंस चुका है, अब क्या करें। देखिए, मीन लग्न वालों को ईमानदारी की सलाह यह है कि आप छोटी गाड़ी खरीद लीजिए या थोड़ा इंतजार कर लीजिए, लेकिन सेकेंड हैंड गाड़ी मत खरीदिएगा। जहां तक हो सके गोल्डन यानी सुनहरा, पीला या सफेद रंग का वाहन आपको खरीदना चाहिए। और वाहन में अपने सामने हनुमान जी का एक चित्र जरूर लगाइएगा। और जब वाहन चलाने की शुरुआत करेंगे तो हनुमान जी को प्रणाम करके तब वाहन चलाइएगा। आपके वाहन में कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। देखिए, वाहन के रंगों पर, नंबर पर हमने चर्चा की, आपको बताया कि वाहन में क्या रखेंगे, कैसे इस्तेमाल करेंगे। एक महत्वपूर्ण बात और है कि मान लिया आपने काले रंग की गाड़ी खरीद ली, क्योंकि आजकल जो यंगस्टर्स हैं, जो युवा लोग हैं, जो बच्चे हैं, उनको काली गाड़ी का बड़ा क्रेज है। और बाद में पता चला कि काला रंग तो किसी को सूट करता ही नहीं है, घर के मालिक के साथ काला रंग मैच करता ही नहीं है, गाड़ी में दुर्घटना हो रही है, गाड़ी के साथ झंझट हो रही है, गाड़ी खराब हो रही है। अब अगर आपने काली गाड़ी नई नई खरीदी है और उससे बार बार दिक्कत हो रही है तो तुरंत बेचेंगे नहीं, ऐसी स्थिति में दो उपाय कर लीजिए ताकि काली गाड़ी से जब तक आप उसे चलाएं या जब तक आप उसे इस्तेमाल करें आपको दिक्कत ना हो। गाड़ी के डैशबोर्ड पर लाल रंग के या सिंदूरी रंग के हनुमान जी की मूर्ति या चित्र स्थापित कर लीजिएगा। वैसे बेहतर होगा लाल रंग की छोटी सी मूर्ति हनुमान जी की अपने गाड़ी के डैशबोर्ड पर लगा लेंगे। पहला काम। दूसरा काम, 5 छुहारे या 3 छुहारे लाल कपड़े में बांध करके गाड़ी के डैशबोर्ड के अंदर रख देंगे। और तीसरा काम, जब भी गाड़ी चलाएंगे, चाहे आप चलाएं चाहे घर का कोई भी व्यक्ति चलाए, पहले हनुमान जी को दोनों हाथों से जो मूर्ति रखी है डैशबोर्ड पर उसको छू करके प्रणाम करेंगे, फिर स्टीयरिंग संभालेंगे, फिर गाड़ी चलाएंगे। कम से कम इतना काम अगर आप करेंगे तो काली गाड़ी लेने पर भी आपको बहुत दिक्कतें नहीं होंगी, आप किसी मुसीबत में, किसी समस्या में नहीं पड़ेंगे। तो आपका आने वाला सप्ताह शुभ हो, मंगलमय हो, ईश्वर की कृपा बनी रहे, इसी कामना के साथ मुझे दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए good news today. नमस्कार।